नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, इस संसार में बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने ढंग से जीते हैं, जो वास्तविक जीवन जीते हैं, जिसको हम कहेंगे प्रैक्टिकल, यानी वो भावनाओं में न बह करके अपने जीवन को वास्तविकता को देखते हुए आगे बढ़ाते हैं। मैं बात कर रहा हूं balgobin bhagat की। जी हां, आज हम अध्ययन करने वाले हैं balgobin bhagat इस कहानी की, और ये कहानी ली गई है कक्षा 10 की hindi kshitij से। आइए शुरुआत करते हैं हम balgobin bhagat की, लेकिन उससे पहले इस कहानी को लिखा किसने है उसके बारे में, उनके बारे में हम अध्ययन करने वाले हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं राम वृक्ष बेनीपुरी जी की। इनके जीवन की यदि हम बात करें तो राम वृक्ष बेनीपुरी जी का जन्म बिहार के मुजफ्फर जिले के बेनीपुर गांव में सन 1899 में हुआ। माता-पिता का निधन बचपन में ही हो जाने के कारण जीवन के आरंभिक, इनका जो जीवन है उसके आरंभिक वर्ष, शुरुआत के जो वर्ष है वो अभावों और कठिनाइयों और संघर्षों में बीता। 10वीं तक शिक्षा प्राप्त करने के बाद वे 1920 में राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन में सक्रिय रूप से जुड़ गए, अर्थात इन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में भी अपना योगदान दिया है। कई बार जेल भी गए। उनका देहावसान सन 1968 में हुआ। 15 वर्ष की अवस्था में बेनीपुरी जी की रचनाएं पत्र पत्रिकाओं में छपने लगी और वे बेहद प्रतिभाशाली थे, प्रतिभाशाली पत्रकार थे। उन्होंने अनेक दैनिक, साप्ताहिक एवं मासिक पत्र पत्रिकाओं का संपादन भी किया, जिनमें तरुण भारत, किसान बालक, युवक, योगी, जनता, जनवाणी और नई धारा उल्लेखनीय है। यानी इनका साहित्य वृहद है, ढेर सारा साहित्य इन्होंने लिखा है, इनकी ढेर सारी रचनाएं हमारे पास मौजूद हैं। गद्य की विविध विधाओं में उनके लेखन को व्यापक प्रतिष्ठा मिली है, बहुत सम्मान मिला है। उनका पूरा साहित्य बेनीपुरी रचनावली के 8 खंडों में प्रकाशित है। उनकी रचना यात्रा के महत्वपूर्ण पड़ाव हैं पतितों के देश में, ये उपन्यास है, चिता के फूल ये कहानी है, अम्बपाल ये नाटक है इनका, माटी की मूर्तें ये रेखा चित्र है और पैरों में पंख बांधकर ये यात्रा वृतांत है, जंजीर और दीवारें ये संस्मरण हैं इनके। उनकी रचनाओं में स्वाधीनता की चेतना, मनुष्यता की चिंता और इतिहास की युगानुरूप व्याख्या है, यानी समय के अनुरूप इन्होंने अपने इतिहास की व्याख्या की है, वर्णन किया है। विशिष्ट शैलीकार होने के कारण उन्हें कलम का जादूगर भी कहा जाता है। तो आइए चैप्टर के बारे में, इस पाठ के बारे में अध्ययन करते हैं कि balgobin bhagat रेखा चित्र के माध्यम से लेखक ने एक ऐसे विलक्षण चरित्र का उद्घाटन किया है जो मनुष्यता, लोक संस्कृति और सामूहिक चेतना का प्रतीक है। वेशभूषा या बाह्य अनुष्ठानों से कोई सन्यासी नहीं होता। सन्यास का आधार जीवन के मानवीय सरोकार होते हैं, यानी कोई अपना पहनावा सन्यासी की तरह कर लेता है तो क्या वो सन्यासी बन जाता है? जी नहीं, उसमें ऐसे गुण, ऐसे संस्कार भी होने चाहिए। यहाँ balgobin bhagat की बात की जा रही है तो balgobin bhagat में ऐसे ही गुण थे जो गृहस्थ होते हुए भी सन्यासी के गुण रखते थे। balgobin bhagat इसी आधार पर लेखक को सन्यासी लगते हैं। यह पाठ सामाजिक रूढ़ियों पर भी प्रहार करता है, यानी ऐसी परंपराएं जो समाज में आज बिना किसी आवश्यकता के आगे बढ़ रही है, ऐसी परंपराओं को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए, यह बात भी ये पाठ कहता है। इस रेखा चित्र की एक विशेषता यह है कि balgobin bhagat के माध्यम से ग्रामीण जीवन की सजीव झांकी देखने को मिलती है, यानी गांव का जो जीवन है उसका भी चित्रण इस पाठ में किया गया है। तो आइए शुरुआत करते हैं हम balgobin bhagat के चरित्र का। कैसे हैं balgobin bhagat, जानते हैं इनके बारे में। balgobin bhagat मंझले कद के गोरे चिट्ठे आदमी थे, यानी उनकी लंबाई ज्यादा नहीं थी, मंझली थी, बीच की थी, न छोटी न ज्यादा। साठ से ऊपर के ही होंगे, यानी उनकी उम्र साठ वर्ष से कुछ ज्यादा ही थी। बाल पक गए थे, बाल पक गए थे अर्थात सफेद हो गए थे। लंबी दाढ़ी या जटाजूट तो नहीं रखते थे, किंतु हमेशा उनका चेहरा सफेद बालों से ही जगमग किए रहता था, यानी उनके बाल सफेद हो चुके थे, लेकिन चेहरे में एक तेज था, चेहरा चमकता था। कपड़े बिल्कुल कम पहनते, कमर में एक लंगोटी मात्र और सिर में कबीर पंथियों की सी कनपटी टोपी, यानी यहां कान के पास से ऊपर होती हुई, यानी कान के पास से जो कटी हुई सी टोपी होती है, उस प्रकार कबीर पंथियों की टोपी वो धारण किया करते थे। जब जाड़ा आता एक काली कंबली ऊपर से ओढ़े रहते। सर्दियों में वो क्या करते, एक काले रंग की कंबल जो है वो ओढ़ा करते थे।
मस्तक पर हमेशा चमकता हुआ रामानंदी चंदन, चमकता हुआ सा यू आकार का चंदन का तिलक, जो नाक के एक छोर से ही औरतों के टीके की तरह शुरू होता था, और गले में तुलसी की जड़ों की एक बेडोल माला बांधे रहते। ऊपर की तस्वीर से ये नहीं माना जाए कि balgobin bhagat साधु थे, क्योंकि उनका पहनावा कुछ कुछ साधु की तरह था। बिल्कुल ये नहीं जाने, बिल्कुल ये नहीं समझे कि वो साधु थे, वो गृहस्थी थे। गृहस्थी होते हुए भी किस प्रकार उनमें साधुओं के गुण थे। वे बिल्कुल साधु नहीं थे, नहीं, बिल्कुल गृहस्थ। उनकी गृहिणी की तो मुझे याद नहीं, लेखक कह रहे हैं कि उनकी गृहिणी यानी उनकी पत्नी की तो उन्हें याद नहीं, उनके बेटे और पतोहू को तो मैंने देखा था। और बेटे और पतोहू का वर्णन इन्होंने अपने पाठ में किया है, अपनी कहानी में किया है। थोड़ी खेती बाड़ी भी थी, यानी खेती होती थी उनके घर में, उनके खेत में। एक अच्छा साफ सुथरा मकान भी था, किंतु खेती बाड़ी करते, परिवार भी रखते भी, और balgobin bhagat साधु थे। खेती बाड़ी करते हुए, परिवार के साथ रहते हुए भी साधु थे। साधु की सब परिभाषाओं में खरे उतरने वाले साधु, स्वाधु नहीं। साधु अर्थात सज्जन। तो सज्जन, एक सज्जन व्यक्ति की जो परिभाषा होती है उसमें पूरी तरह से खरे उतरने वाले थे balgobin bhagat. कबीर को साहब मानते थे और उन्हीं के गीतों को गाते, उन्हीं के आदेशों पर चलते, कभी झूठ नहीं बोलते, खराब व्यवहार रखते, किसी से भी दो टूक बात करने में संकोच करते और न किसी से काम का झगड़ा मोल लेते थे। किसी की चीज को नहीं छूते और न बिना पूछे व्यवहार मिलाते। देखिए कितने सज्जन, कितने साधु स्वभाव के थे, किसी की वस्तु को बिना पूछे काम में भी नहीं लेते थे और काम में लेना तो दूर, उसको स्पर्श भी नहीं करते थे, उसको छूते भी नहीं थे। इस नियम को कभी-कभी इतनी बारीकी तक ले जाते कि लोगों को कौतूहल होता, आश्चर्य होता, जानने की इच्छा होती, जिज्ञासा होती। कभी वह दूसरे के खेत में सोच के लिए भी नहीं बैठते। कितनी अजीब बात है। गांव में जब खेत होते हैं, जहां शौचालय की व्यवस्था नहीं होती थी प्राचीन काल में, तो खेतों में ही जाया करते थे। तो ऐसी स्थिति में balgobin bhagat किसी के खेत में शौच के लिए भी नहीं जाते थे। वह गृहस्थ थे, लेकिन उनकी सब चीज साहब की थी। और साहब यहां कबीरदास जी को कहा गया है। जो कुछ खेत में पैदा होता सिर पर लाद कर पहले उसे साहब के दरबार में ले जाते, यानी कबीर का जो दरबार था वहां ले जाते। और जो उनके घर से चार कोस दूरी पर था, साहब का जो दरबार था वो चार कोस दूरी पर था, एक कबीर पंथी मठ से मतलब, यानी वे कबीर पंथी जो मठ था, एक गृहस्थ थे, एक किसान थे और वे कबीर पंथी मठ को स्वीकार करते थे, मानते थे। वह दरबार में भेंट रूप में रख लिया जाकर प्रसाद रूप में जो उन्हें मिलता उसे घर लाते और उसी से गुजर चलाते। कैसा नियम बना रखा था, यानी खेती में जो अन्न उपजता, अन्न उत्पन्न होता, उसको वहां ले जाकर चढ़ा देते और वहां से प्रसाद के रूप में जो मिलता उसी से अपना काम चलाते थे। इन सब के ऊपर मैं तो मुग्ध था उनके गान पर जो सदा सर्वदा ही सुनने को मिलता था। यानी लेखक उनके गान की, उनके गीत की बात कर रहे हैं यहाँ, उस पर लेखक मुग्ध थे, मोहित थे। कबीर के वे सीधे साधे पद जो उनके कंठ से निकलकर सजीव हो उठते। आषाढ़ की रिमझिम, कैसा वातावरण यहाँ प्रस्तुत किया जा रहा है। आषाढ़ की रिमझिम है, समूचा गांव खेतों में उतर पड़ा है, कहीं हल चल रहे हैं, कहीं रोपनी हो रही है। रोपनी अर्थात पौधों को रोपा जा रहा है, फसल के पौधों की यहाँ बात की जा रही है। धान के पानी से भरे खेतों में बच्चे उछल रहे हैं, औरतें कलेवा लेकर मेड़ पर बैठी हैं। कलेवा अर्थात सुबह का भोजन, प्रातःकालीन जो भोजन होता है उसको कलेवा कहा जाता है। और वो कलेवा लेकर के औरतें मेड़ पर यानी खेत की जो बाउंड्रीज हैं उन पर बैठी हुई हैं। आसमान बादल से घिरा है, धूप का नाम नहीं, ठंडी पुरवाई चल रही है, अर्थात पूर्व दिशा से आने वाली जो हवाएं हैं उनको पुरवाई कहा जाता है। तो पुरवाई चल रही है। ऐसे ही समय आपके कानों में एक स्वर तरंग झंकार सी कर उठी, और ये स्वर तरंग किसकी है? balgobin bhagat के गान की, उनके गीत की। कहा है ये क्या है, ये कौन है, यह पूछना न पड़ेगा। यहाँ balgobin bhagat के बारे में कह रहे हैं कि balgobin bhagat समूचा शरीर कीचड़ में लिथड़े, अर्थात कीचड़ में सने हुए हैं, अपने खेत में रोपनी कर रहे हैं। उनकी अंगुली एक एक धान के पौधे को पंक्तिबद्ध खेत में बिठा रही है, अर्थात पंक्ति से, लाइन से एक एक धान को, एक एक धान के पौधे को खेत में रोप रही है। उनका कंठ एक एक शब्द को संगीत के जीने पर चढ़ा करके, संगीत की सीढ़ी पर चढ़ा करके खुद को ऊपर स्वर्ग की ओर भेज रहा है। यानी जब वो गाते हैं तो उनका स्वर ऊपर स्वर्ग की ओर जाता है, ऐसा मानना है लेखक का।
और कुछ को इस पृथ्वी की मिट्टी पर खड़े लोगों के कानों की ओर, यानी खेत में और खेत के आसपास जो लोग हैं वो भी balgobin bhagat के इस गान का, इस गीत का आनंद ले रहे हैं। बच्चे खेलते हुए झूम उठते हैं, मेड़ पर खड़ी औरतों के होठ कांप उठते हैं, वे गुनगुनाने लगती है, हलवाहों के पैर ताल से उठने लगते हैं, रोपनी करने वालों की उंगलियां एक अजीब क्रम से चलने लगती है। balgobin bhagat का यह संगीत है या जादू, यानी सब कुछ अनवरत चलता रहता है। भादों की वह अंधेरी अधरतिया, अब वर्णन कर रहे हैं भादों की। पहले उन्होंने वर्णन किया था आषाढ़ का, अब बात कर रहे हैं भादो जो मह-, महीना आता है, हिंदी महीना, उसके अधरतिया अर्थात मध्य रात्रि की यहाँ बात की जा रही है। अभी थोड़ी ही देर पहले मूसलाधार वर्षा खत्म हुई है और उसके बाद क्या हुआ ये जानने के लिए चलते हैं आगे। बादल की गरज, बिजली के तड़प में आपने कुछ नहीं सुना हो, किंतु अब झिल्ली की झंकार या दादरों की टर टर balgobin bhagat के संगीत को अपने कोलाहल में डुबो नहीं सकती। दादुर अर्थात मेंढक, झिंगुर वर्षा के मौसम में जो ध्वनि करते हैं, छोटे जीव होते हैं, कीट पतंगे होते हैं, तो वो ध्वनि करते हैं, उनको झिं-, झिंगुर कहा जाता है। और यहाँ टर टर कौन कर रहे हैं? मेंढक, उनको दादुर कहा जाता है। बारिश के महीने में, बारिश के दिनों में अक्सर ये ध्वनि सुनने को मिलती है हमें, लेकिन यहाँ बात की जा रही है balgobin bhagat के गीत की। तो कहते हैं कि झंकार किसकी? झिल्ली की झनकार और दादुरों की टर टर balgobin bhagat के संगीत को अपने कोलाहल में डुबो नहीं सकती। उनकी खंजड़ी एक वाद्य यंत्र होता है, उस वाद्य यंत्र को खंजड़ी कहा जाता है, जो ऐसे बजाया जाता है। तो उनकी खंजड़ी डिमक डिमक बज रही है और वे गा रहे हैं। क्या गाया उन्होंने? गोदी में पियवा चमक उठे सखिया चीख उठे ना। हाँ, पिया तो गोद में ही है, किंतु वह समझती है वह अकेली है, चमक उठती है, चीख उठती है। इस प्रकार पे गाते हैं। उसी भरे बादलों वाले भादों की आधी रात में उनका यह गाना अंधेरे में अकस्मात कौंध उठने वाली बिजली की तरह किसे न चौंका देता। अर्थात आधी रात में कोई गाएगा तो चौंक उठेंगे लोग बाग। ऐसा ही balgobin bhagat के गीत के साथ में होता है। जब वे गाते हैं भादों के महीने में तो मध्य रात्रि में सब लोग चौंक उठते हैं। अरे अब सारा संसार निस्तब्धता में सोया है। निस्तब्धता, निस्तब्धता अर्थात बिल्कुल शांति है, नीरव है। तो ऐसी स्थिति में जब संसार सोया है, ऐसे में balgobin bhagat अपने गीत गुनगुना रहे हैं। balgobin bhagat का संगीत जाग रहा है, जगा रहा है, यानी औरों को भी जगा रहा है। तेरी गठरी में लागा चोर मुसाफिर जाग जरा, इस प्रकार वो गाते हैं। अब कार्तिक के महीने की बात की जा रही है। कार्तिक आया नहीं कि balgobin bhagat की प्रभातियां शुरू हुई। ये प्रभातियां क्या है? प्रभातियां अर्थात सुबह के समय गाने वाले, सुबह के समय गाए जाने वाले जो गीत होते हैं वो प्रभातियां कहलाते हैं। और balgobin bhagat कार्तिक के महीने में जल्दी उठ करके प्रभातियां गाते हैं। तो जब प्रभातियां शुरू होती है तो वहां का वर्णन किया है कि जो फागुन तक चलती है, इनकी प्रभातियां कार्तिक के महीने से लेकर के फागुन तक चलती हैं। इन दिनों वह सवेरे ही उठते हैं, न जाने किस वक्त जग कर वह नदी की स्नान को जाते हैं, नदी के किनारे स्नान के लिए चले जाते हैं, गांव से दो मील दूर। वहां से नहा धोकर लौटते और गांव के बाहर की पोखरे के ऊंचे भिंडे पर, पोखर अर्थात गांव के बाहर जो पोखर तालाब होता है, तालाब के किनारे ऊंचा जो स्थान है उसको कहा गया है कि पोखरे के ऊंचे भिंडे पर अपनी खंजड़ी ले जाकर बैठते हैं और अपने गाने टेरने लगते हैं, अर्थात गाने लगते हैं। मैं शुरू से ही देर तक सोने वाला हूं, किंतु एक दिन माघ की उस दांत किटकिटा देने वाली भोर में भी उनका संगीत मुझे पोखरे पर ले गया था। यानी लेखक देर तक सोते हैं। माघ का महीना अर्थात भयंकर कड़ाके की ठंड पड़ती है, उन दिनों में भी लेखक अपने बिस्तर से उठे और वहां तक चले गए जहां नदी के किनारे balgobin bhagat गीत गा रहे थे। तो उनका संगीत जो है खींच ले गया, आकर्षित कर ले गया लेखक को। कह रहे हैं कि अभी आसमान के तारों के दीपक बुझे भी नहीं थे, आसमान में तारे चमक रहे थे, तारे उगे हुए थे। हाँ, पूरब में लोही लग गई थी, लोही अर्थात लालिमा छा गई थी। आसमान में सूरज उगने वाला था, तो सूरज के उगने से पहले जो लालिमा छा जाती है उसके लिए कहा गया है कि पूरब में लोही लग गई थी, जिसकी लालिमा को शुक्र तारा और भी बढ़ा रहा था। यानी आसमान में शुक्र तारा था और पूरब में लालिमा छा गई थी।